अश्लाम अलेकम दोस्तों आप देखें एडवान्स एक चैनल और मैं हूँ ऐसी नली और आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर नहीं जिसमें दोस्तों मैं आपको जैस की 4G की डिवाइस को फिक्स अब करने के तरीक अपता हूँ रहा तो दोस्तों यह जैस के 4G की डिवा उसके ऑफर मैंने एक नोकियो की बैटरी दाकर इसको फिक्स ऄट किया था लेकिन ओधनिं को मैं आपके तर बाइप करने की कांडन का रहा हूँ पर जो यह बोकी आपक अड़ कर आपको इसको जिसमें बटन-प्रेस करह हम करें आज लेकिन लेकिन ़या नहीं नहीं और आप कोई और अल्टरनेटिव वे फाइंड आउट करेंगे तो चलिए दरह वीडियो को कॉंटीनु करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने पावर के बट्टम के पर फिंगर प्रेस की हुई है लेकिन ये अन नहीं होरी तो काफी देर मैंने इसको चारिजिंग भी लगा कर रखा है कि शायद बैटरी जो वबीक होगी है ये अन नहीं होई तो चलिए दर इसको open करते हैं और open करने के बाद देखते हैं कि इसके अंदर क्या problem है इसकी battery जहाँ क्यों नहीं boot up करवारी इसको तो दोस्तो बैटरी मैंने इसके अंदर से निकाल दी है battery आपके सामने है जो मैंने पहले वीडियो नई थी उसमें जो मैंने बैटरी यूज की थी यह वही बैटरी है लेकिन फाइनली आज इसकी यह वाली बैटरी भी डाट होगी दोस्ते एक बाप मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यार यह जैज की डिवाइस का यही प्रावलम है मैंने आपको पहले भी बताया था कि यार यह बैटरी का खराब कर देती है इसके टर्मिनल लगे हुए हैं और बैटरी के नागिटिव पॉसिटिव जहां पे लगे हैं यहां पर डिवाइस के भी नागिटिव पॉसिटिव आपने देख लेने हैं अब दोस्तों इसको फिस अब करने के लिए सबसे पहले एक यूएसबी केबल ले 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 जो के आपके चार्जर के साथ मौसली लगी होती है और उस केबल को जितनी आपको लेंच चाहिए वहां से काड़ ले मुझे थोड़ी सी चाहिए थी तो मैंने यहां से काड़ ली है यह मैंने चार्जिंग वाली साइड से काड़ ली है जो यूएसबी वाली साइड है शील्ड को मैंने रिमूव का ली है और इसके पर एक और कोटिंग है उसको भी मैंने आपके सामने शील्ड वह भी रिमूव कर दी है और इसके अंदर से चार केबले निगली है तो जो वाइट वाली दोनों केमले वो थोड़ी सी मोटी है तो इस तो जो समझे लाग रहा है कि जो पावर देती हैं वे ये वाइट वाली केबल हैं यह एलो और ग्रे जहां है वो डेटा की केबल हैं तो चलिए जड़ा वाइट केबल को मीटर लगा के चेक कर लेते हैं कि पॉजिटीव कौन सी है तो बाप देख सकते हैं इसके पर माइनस पांच वोट आ रहे हैं, इसका मंदब यह कि केबल वृटी लगी है, जो रेंड वाली प्रॉप है वो नेगटिव और ब्लैक वाली पॉजिटिव है, तो यहां से मैंने अब नेगटिव पॉजिटिव को फाइंड आउट का ली है, अब मैं इसको आपको दि और ब Allah कमदश और बात्वास ही कर collective आउट का लगाता हूं और इसकोili पगेटक पॉजिक 10 childhood में आउट के बिग्यार मुच मैंने थे ईसको बॉस्स कौन करते हैं अभी तो उन नहीं और इस शैद को प्राब्लम है तो उतर आम मैंने च normal world को चोबम मैं महें वारे तर दुबारा से मैं एक दफ़ा चेक करता हूँ दुबारा पावर बैंक अन किया और इसको दुबारा इसकी नीचे से तूटा हुआ थो मैं दुबारा लगा दी और आपके सामने बिल्कुल सही तरह यह आन होगी है इसकी बैक साइड में आपको दिखाता हूँ वही केवल लगी यह कोई बैटरी नहीं है लेकिन यह बिल्कुल ठीक तरह से काम करी है दोस्तों मैं पावर मैंक था तो मैं सोचा यह क्यों ना इसको यूज किया ज़े तो बैटरी तो अब मेरे में इसकी बैटरी आवेलेबल भी नहीं होती है अब है आपको इसकी पॉजिटिव चेक करवाता हूं तो दोस्तों ये आपके सामने 4.444.6 वेरियेशन हो रही है तो 4.9 तक भी जाते हैं यानि 5 वाल्ट तक इसको प्रोवाइड हो रहे हैं और ये रेड प्रॉब आप देख सकते हैं राइट साइड पे और ब्लैक लेफ साइड पे है और इसी तरह आप अपने बैटरी के कनेक्शन करके आप इसको अपनी डिवाइस को फिक्स अप कर सकते हैं और इस USB कनेक्टर को जो दूसरी साइड पे मैंने पावर पैंक पे लगाए इसको आप चार्जर पे लगा के भी आन कर सकते हैं तो यह भी एक एडवांटेज़ आपको मिल जाएगा तो इसका कोई इतना इश्यू नहीं आप अपना पावर मैंक किसी भी वैलियो का चोटा बड़ा आप इसके साथ लगा सकते हैं तो यह झाली आपकी बैटरी को बूट अप करवा देगा और आप का काम चलता रहेगा तो दोस्तो यह तो oldi मनिया आज prochaine वीडियो में गात तो आज कि आपकी मेरी वीडियो पसंदा ही बिल एक लिएक When I..? लगाना चाहते हैं तो आप फ्लैट केबल यूज करें जो एक गॉल गॉलाई में होती है केबल वो जब आप इसकी डैक साइट पे केसिंग लगाएंगे तो बंद नहीं होगी ये सिंपल फ्लैट केबल है जो बरीक सी होती है जिसके लगाने के बाद एजी लिए आप अपनी क चार्जिंग पिन है पॉइंट है उसको आपने किसी पेड से बंद कर देना है ताकि कोई चार्जर वहाँ पे लगाना था